स्वागत आप सभी का पंचमरी में पंचमरी जो मध्यप्रदेश के सत्पूड़ा परवत के बीच में बसा हुआ एक प्रसीद्ध हिल स्टेशन है और पंचमरी जाना जाता है अपने जंगल सफारी के लिए यहां के ब्यूटिफूल वाटर फॉल्स के लिए यहां का प्यारा संसेट, यहां की एक्टिविटीज और पंचमरी में प्रसिद्ध धार्मिक स्टल होने के साथ ही में अपने नेचर की ब्यूटि की वज़े से सभी यात्रियों को अपने और आकरशित भी करता है पंचमरी हिल स्टेशन आने के लिए नजदी का रेलवे स्टेशन पिपरिया का आता है और पिपरिया रेलवे स्टेशन से पंचमरी 52 किलो मिटर के दूरी परे और पिपरिया रेलवे स्टेशन के बाहर से टैक्सी और बस आपको 80 रुपई से लेकर 100 रुपई तक देड़ से 2 घंटे में ब्यूटिफुल नजारे दिखाते हुए पंचमरी हिल स्टेशन तक खोचा देगी पंचमरी में घुमने के लिए मैंने 400 रुपई में स्कूटी हायर करिये और पंचमरी में आपको कई पर भी 300 से लेकर 700-800 तक स्कूटी रेंट पर मिल जाएगी और अपने सेफटी के लिए स्कूटी का वीडियो जरूर बना लेना अभी हम जटाशंकर की ओर जा रहे पंचमरी के में मार्केट से जटाशंकर दो किलो मिटर के दूरी पर है आप चलकर भी आ सकते और यहापर इंट्री फिरी है अगर आप ध्यान से देखते हो इन मांटेंस के बीच में तो उपर यहापर आपको टाइगर का फेस नजर आएगा मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ ऐसे आप सब जगा नजर गुमाईएगा आपको कुछ नकुछ नजर आई जाएगा सामने आप देख सकते हैं दो बड़े-बड़े मांटेंस है और इन मांटेंस के बीच में जटा शंकर जी का मंदिर बना हुआ है और यह जो सीडिया नजर आ रहे हैं आपको यही से हमें उतर कर नीचे की तरब जाना है तो चले मैं आपको दर्शन कर रहा था हूँ अभी अभी हम गुफ़ा के अंदर है और सामने अगर यहापर द्यान से देखें तो आपको मगरमच की तरह नजर आएगा यहापर बहुत सारे शिवलिंग चोटे-चोटे बने हुए है तो यह जो आपको नजर आ रहा है अच में अटका हुआ है और नीचे आप देख सकते हैं यहापर यह पानी है जो कि भूत ही थंड़ा है और सामने का नजारा देखिए कितना बड़ी है अब ही हम राजंत्रगीरी पॉइन पर है और संसेट देखने के लिए जाने वाल है यहापर आप देख सकते हैं सभी जिप्सिया सभी टूरिस्ट संसेट देखने के लिए शाम के साड़े पाच बज़े के बाद यहापर आ जाते मुझे थोड़ा सा लेट हो गया तो आप लेट मत करना तो चलिए जल्दी संसेट होने से पहले में आपको संसेट दिखाता हूँ पंचमडी का प्यारा संसेट देखने के बाद मैं आ चुका हूँ पंचमडी के मेन मार्केट में और यहाँ पर बहुत सारे खाने पिने के होटेल्स बने वे और यहाँ पर आपको वेस्थाली 90 रुपीज से लेकर 150 रुपीज तक मिल जाएगी अगर आप विंटर में आते हो तो गरम कपड़े आप जरूर लाना पंचमडी में दूसरे दिन में सुबह उटकर ब्रेक्फास्ट करने के बाद मैं निकल पढ़ा बी वाटरफॉल को विजिट करने के लिए पंचमडी में घूमने के लिए आपको सबसब पहले बाइसन लॉज आना होगा और बाइसन लॉज के अंदर से आपको परमिट लेना होगा जो कि एक दिन का 110 रुपै अगर आप स्कूटी से जाते हो तो और बाइसन लॉज के अंदर ये आपको जीपसी का रेट वगेरे मि पूरी पर है और अंदर टू विलर आलाउड नहीं है अगर आप जीपसी से आते हो तो जीपसी पूरा अंदर तक चली जाती है और तीन किलोमेटर आपको चल करी जाना होगा 25 मिनिट चलने के बाद हम बीफॉल के पार्किंग एरिया तक पोच चुके और यहां से अब यहा क्रॉस करने के बाद आप हो जाओगे बीफॉल के पास में बीफॉल के तरफ जाने के लिए आपको इन सीडियों से होते हुए नीचे जाना होता है और नीचे तो आप चले जाओगे आसानी से लेकिन उपर आते हो ज़्यादा थकान हो जाती है बी वाटरफॉल पंचमडी का सबसे बड़ा वाटरफॉल होने के साथ ही में सभी टूरिस्ट का फिवरेट टूरिस अट्रेक्शन है और वाटरफॉल को एंजोई करने के बाद यहां की गर्मा गर्म मैगी ज़रूर ड्राय करना रास्ते से आतवक्त आपको यह रीजगर्ड का बोर्ड नजर आएगा यहां से आमें सीधा जाना है और वहापर फॉरेस्ट डिपार्डमेंट का चेक पुस्ट है वहापर आपको आपकी पर्ची दिखा कर वही से अंदर सीधा जाना है और अंदर आने के बाद यहाँ पर आप अपनी गाड़ी पार्क करिएगा और इसके सामने आपको यह वाली शॉप नजर आएगी और यही से नीचे से रास्ता बना हुआ है रीजगर्ड की गुफाओं के लिए और गुफा की तरफ जाने के लिए आपको मातरा 300 मीटर का ट्रैकिंग करना है और रास्ता बहुत ही बड़ी है दुपेर पाच मिनट चलने के बाद हम रीजगर्ड की मश्यूर गुफा तक पहुच चुके अभी हम इस गुफा के अंदर है और गुफा के अंदर आपको आपक से लेकिन जो यह चोटी वाली गुफा है अंदेरा बहुत जाद है तो आप बाहर से देख लेना अगर आप यहां पर द्यान से देखो तो यहां पर आपको जो अउले उल्लू उसका चेहरा नजर आएगा और आभी हम गुफा के उस पार आए जैसे इन गुफाओ का नाम है रीचगड की गुफा है वैसे यह गुफा है बहुत ही रीच है क्योंकि यहां पर आपको भर भर के नेचर मिलने वाला है और आभी हम गुफा के एंडिंग में और इस वैली से होते वे उस पार जाने वाले और यहां से गुफा खतम हो जाती ह अभी मैं पंचमडी के पैराग्लाइडिंग साइट पर हूँ यहाँ पर पैराग्लाइडिंग के पर परसन 600 उपी चार्ज लिया जाता है और जो जिपसे आपको लेकर जाती है वे जिपसे आपको वापस भी लेकर आती है और यहाँ पर आप ATV आफ पर राइडिंग भी कर सकते है और जो भी आपर एक्टिविटीज होती है उसका रेट आपको सामने नजर आ रहा होगा वहाँ से आप स्क्रिन्शॉट लेकर रख सकते है यह सीधा रास्ता चवरागड की तरब जाता है और उसी के पास में हांडिको जाने के लिए रास्ता बना हुआ है अब ही हम हांडिको पॉइंट पर है और यहाँ से आपको बहुत गेरी खाई का वीव नजर आता है और चारों तरब से मांटेने और बीच में डीप खाई है इसलिए इसको हांडिको पॉइंट नाम दिया गया है मेरे पीछे आप देख सकते कि इतना डीप वैली है इसलिए हांडिको को सोसाइट पॉइंट के नाम से भी जाना जाता है और जितना ये ब्यूटिफूल पॉइंट है उतना ही खतरनाक भी है आंग्रेजों के जमाने में यहाँ पर मेजर हंडा हुआ करते थे उनकी इस जगा पर हॉर्स राइडिंग करते वे मोत हो चुकी थी इसलिए इस पॉइंट को हंडिको के नाम से जाना जाता है ये प्रियदर्शनी पॉइंट का छोटा सा ट्रेक है और वहाँ पर इको पॉइंट का भी बोर्ड लगा हुआ है दो मिनिट चलने के बाद हम प्रियदर्शनी पॉइंट पर पोच चुके सच में आवाज आ रहे हैं आपको जरूर ट्राय करना चाहिए मिस्मत करना प्रियादर्सेनी पॉइंट से लगबग देड़ से दो किलो मीटर के दूरी पर यह आपको ग्रीन वैली वीव पॉइंट नजर आता है और यहाँ से वीव देखो यहार कितना बढ़िया है इस पॉइंट को एक्स्प्लेन करने के लिए मेरे पास कुछ शब्दी नहीं है और यह आपको जो पूरा जंगल नजर आ रहा है इसी के बीच में से रास्ता होते हुए चवरागण महादेव के तरब जाता है महादी पंचमडी के सबसे खूपसूरत चर्च के पास में और इसका आर्किटेक्चर तु देखो यहार कितना बढ़िया है और किसी जमाने में अंग्रजो का भारत के उपर राज हुआ करता था तो उनी लोगों के द्वारा इसे ब्यूटिफू से चर्च सबी हिल स्टेशन पर बनवाए गए थे बहुत सारे टूरिस्ट पंचमड़ी घुमने तो आते हैं लेकिन इस चर्च में बहुत ही कम टूरिस्ट आते तो एक बार इस चर्च के अंदर जरूर जाना अब हम आचुके हैं पंचमडी से एक किलोमीटर के दूरी पर पंचमडी के बोट कलब लेक में और यहाँ पर शाम के समय में सभी टूरिस्ट आना पसंद करते हैं यहाँ पर आप जिपलाइनिंग कर सकते हैं बोटिंग कर सकते हैं और स्पीड बोट लेकर संसेट देखने के लिए भी जा सकते हैं पंचमडी के में मार्केट एर्या के पास में और बस्टैंड के पास में आप सीजन में होटल रूम आपको 600 रुपे से लेकर 1000 तक मिल जाएगा और पंचमडी घूमने में आपका 7000 से लेकर 10,000 तक बज़ेट आ सकता है और सीजन में थोड़ा सा कौसली पड़ सकता है पंचमडी के बस्टैंड से पीपरिया जाने के लिए शाम के 6 बज़े तक बसेस अवेलेबल होती है या फिर अप टैक्सी से भी जा सकते है और महाराश्टर से नाकपूर से भी यहाँ तक बसेस आती है मैं हूँ अभी पंचमडी के कैंटन में पार्क में और यहाँ पर बहुती बीटिफुल जील बनी हुए और जील में आपको कमल के फुल भी नज़र आगे और इस व्लोग को यही पर एंड करते अगर मेरी वीडियो आपको अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आकोन को भी प्रेस करना और मिलते हैं आपको नेक्स व्लोग में